कल होगा मुंबई में महामोर्चा। महापुरुषों को लेकर विवादित बयानों को लेकर राज्य में सियासी घमासान छिड़ गया है। विवादित बयान देने वाले बीजेपी नेताओं के खिलाफ महाविकास अघाड़ी कल मुंबई में रैली करेगी। वहीं बीजेपी महाविकास अघाड़ी के नेताओं के खिलाफ माफी मांगों का विरोध करेगी। बीजेपी के हंगामे पर कांग्रेस ने प्रतिक्रिया दी है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि महाविकास अघाड़ी के मोर्चा के खिलाफ भाजपा का आंदोलन चोर उल्टा कोतवाल को डांटे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि महापुरुषों का अपमान करने वाली भाजपा को सबसे पहले सार्वजनिक रूप से जनता से माफी मांगनी चाहिए। महापुरुषों का अपमान करने वालों के खिलाफ महाविकास अघाड़ी के सत्रहवें हल्ला बोल मोर्चा के साथ भारतीय जनता पार्टी की नींद उड़ गई है। और उन्होंने और पटोले ने आलोचना करते हुए कहा कि बीजेपी लोगों का ध्यान भटकाने के लिए मोर्चा का विरोध करने का नौटंकी कर रही है, क्योंकि इस मोर्चा के जरिए लोगों का गुस्सा जाहिर किया जा रहा है। लेकिन लगातार महापुरुषों का अपमान करने वाली भाजपा के मुखपत्रों के खिलाफ चुप रहने वाले अब महापुरुषों और हिंदू देवताओं के नाम पर विरोध कर रहे हैं। पटोले ने कहा, इस तरह की बात बेहद हास्यास्पद है और इसे ही चोर उल्टा कोतवाल को डांटे कहा जाता है। नाना पटोले ने कहा कि जब से राज्य में शिंदे फडणवीस सरकार आई है, सत्ताधारियों की दबंगई बढ़ गई है, सरेआम धमकियां दी जा रही है, प्रदेश में माहौल खराब करने का काम किया जा रहा है। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी, भाजपा प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी, मंत्री मंगल प्रभात लोढ़ा, केंद्रीय राज्य मंत्री राव साहेब दानवे और विधायक प्रसाद लाड के महापुरुषों के बारे में बयान महापुरुषों और उनके कार्यों का अपमान था, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन बीजेपी के एक भी नेता ने इन मुखपत्रों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की और माफी मांगने की शिष्टता तक नहीं दिखाई। इसके विपरीत उनका बचाव किया गया। मंत्री चंद्रकांत पाटिल ने महात्मा ज्योतिबा फूले, कर्मवीर भाऊराव पाटिल और, और महामानव डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ने स्कूल खोलने के लिए भीख मांगने पर भी उनका अपमान किया था। उस वक्त बीजेपी और विधायक आशीष शेलार कहाँ थे? क्या ये इन महापुरुषों का अपमान नहीं है? क्या बीजेपी इसके लिए माफी मांगी? Bureau report, metro Mumbai.